C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तु थे, कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग दो सबक सादत हसन मन्चो तारुफे मुसन्निफ सादत हसन मन्चो पैदाईश 1912 वफाथ 1955 मन्टो जिला लुध्याना पंजाब में पैदा हुए उनके खानदान का तालुख कश्मीर से था मन्टो की इप्तिदाई तालीम अमरिटसर में हुई आला तालीम के लिए अलिगड़ाए इसी दोरान तालीम मुनकता करके मुलाजिमत कर ली मन्टो इप्तिदा में रूसी अदब से मुतासिर हुए और कई रूसी कहानियों का अर्दू में तर्जमा भी किया तरकी पसंद तहरीक के आगाज में वो इस तहरीक से मुतासिर हुए लेकिन आगे चल कर वो इस से किनारा कश हो गए इप्तिदा में अखबार मसावाद जो अमरिट सर से निकलता था से वाबस्ता रहे फिर हफ्त रोजा मुसविर बंबई से जो निकलता था में मुदीर की हैसियत से काम किया आल इंडिया रेडियो से भी मुनसलिक रहे कुछ अर्सा फिल्मी दुनिया से भी वाबस्ता रहे कई फिल्मों के लिए कहानियों के साथ मकाल में और स्क्रीन प्ले भी लिखे मुल्क की आजादी के बाद 1948 में वो मुस्तकिल तोर पर लाहौर चले गए तमाशा मंटो का पहला अफसाना था जो उन्होंने जलियां वाला बाख के सानेहे से मुतासिर होकर लिखा मंटो ने अफसाना निगारी में मौजू और हैयत के कई ऐसे तज्यूर्बे किये जो उन से पहले अफसाना निगारों के यहां नजर नहीं आते मन्टो के अफसानों की सबसे बड़ी खूबी हकीकत निगारी है नया कानून टूबा टेक्सिंग के इलावा सिया हाशिये के मुखतसर अफसाने इस बात का सुबूत है कि मन्टो ने सियासी मसाइल और मोज़ूआत पर भी कलम उठाया अफसानों के अलावा मंटों ने ड्रामें, खाके, अदबी और फकाहिया मजामें तहरीर किये और एक नौविल बिला उन्वान भी शाया हुआ पेश है अफसाना नया कानून मंगो कोचवान अपने अड्रे में बहुत अकलमंद समझा जाता था, गो उसकी तालीमी हैसियत सिफर के बराबर थी और उसने कभी स्कूल का मूव भी नहीं देखा था लेकिन इसके बावजूद उसे दुनिया भर की चीजों का इल्म था अड्डे के वो तमाम कोचवान जिनको ये जानने की ख्वाहिश होती थी कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है उस्ताद मंगो की वसी मालूमात से अच्छी तरह वाकिफ थे पिछले दिनों जब उस्ताद मंगो ने अपनी एक सवारी से स्पेन में जंग छिड़ जाने की अफवा सुनी थी तो उसने गामा चौधरी के चोड़े कंधे पर थपकी दे कर मुदब्बिराना अंदाज में पेशन गोई की थी के देख लेना चौधरी थोड़े ही दिनों में इस्पेन में जंग छिड़ जाएगी और जब गामा चौधरी ने उससे ये पूछा के स्पेन कहां वाकिए है तो उस्ताद मंगो ने बड़ी मतानत से जवाब दिया था विलायत में और कहां स्पेन में जंग छिड़ी और जब हर शख्स को उसका पता चल गया तो स्टेशन के अड़े में जितने कोचवान हलका बनाए हुका पी रहे थे दिल ही दिल में उस्ताद मंगो की बड़ाई का एतराफ कर रहे थे और उस्ताद मंगो उस वक्त माल रोट की चमकीली सतेह पर तांगा चलाते हुए अपनी सवारी से ताजा हिंदो-मस्लिम फसाद पर तबादला ख्याल कर रहा था उस्ताद मंगो को अंग्रेजों से बड़ी नफरत थी और इसका सबब वो ये बताया करता था कि वो उसके हिंदोस्तान पर अपना सिक्का चलाते हैं और तरह तरह के जल्म ठाते हैं मगर इसके तनफर की सबसे बड़ी वज़ा ये थी कि चाउनी के गोरे उसे बहुत सताया करते थे वो उसके साथ ऐसा सुलूप करते थे गोया वो एक जलील कुटता है इसके इलावा उसे उनका रंग भी बिल्कुल पसंद ना था जब कभी वो गोरे के सुर्खो सपेद चेहरे को देखता तो उसे मतली सी आ जाती ना मालूम क्यूं वो कहा करता था कि उनके लाल जुर्णियों बरे चेहरे को देखके मुझे वो लाश याद आ जाती है जिसके जिस्म पर से उपर की जिली गल गल कर जड़ रही हो जब किसी शराबी गोरे से उसका जगड़ा हो जाता तो सारा देन उसकी तबियत मुकदर रहती और वो शाम को अड़े में आकर हल मार का सिगरिट पीता या हुके के कश लगाते हुए उस गोरे को जी भर कर सुनाया करता ये मोटी गाली देने के बाद वो अपने सर को धीली पगड़ी समेथ जटका दे कर कहता था आग लेने आये थे अब घर के मालिक ही बन गए है नाक में दम का रखा है इन बंदरों की उलाद ने यू रोब गाटते हैं गोया हम उनके बावा के नौकर है इस पर भी उसका घुसा ठंडा नहीं होता था जब तक उसका कोई साथी उसके पास बैठा रहता वो अपने सीने की आग उगलता रहता शगल देखते हो ना तुम उसकी जैसे कोड हो रहा है बिलकुल मुर्दार एक धपे की मार और गिटपिट गिटपिट यू बख रहा था जैसे मार ही डालेगा और तेरी जान की कसम पहले पहल जी में आई कि मलाउल की खोपड़ी के पुर्जे उड़ा दू लेकिन इस खयाल से टल गया कि इस मरदूद को मारना अपनी हतक है ये कहते कहते थोड़ी देर के लिए वो खामोश हो जाता और नाग को खाकी कमीस की आस्तीन से साफ करने के बाद फिर बुड़ बुड़ाने लग जाता पहसा मैं बगवान की इन लाट साहबों के नाज उठाते उठाते तंगा गया हूँ जब कभी इनका मनहूस चेहरा देखता हूँ रगों में खून खूलने लग जाता है कोई नया कानून वानून बने तो इन लोगों से निजात मिले तेरी कसम जान में जान आ जाए और जब एक रोज उस्ताद मंगू ने कचेहरी से अपने तांगे पर दो सवारियां ला दी और उनकी गुफटगू से उसको पता चला कि हिंदोस्तान में जदीद आईन नाफिज होने वाला है तो उसकी खुशी की कोई इंतहा न रही वो मारवारी जो कचेहरी में अपने दीवानी मुकदमे के सिलसले में आए थे घर जाते हुए जदीद आईन यानि इंडिया एक्ट के बारे में आपस में बातचीत कर रहे थे सुना है पहली अपरेल से हिंदोस्तान में नया कानून चलेगा क्या हर चीज बदल जाएगी हर चीज तो नहीं बदलेगी वगर कहते हैं कि बहुत कुछ बदल जाएगा और हिंदोस्तानियों को आजादी मिल जाएगी क्या ब्याज के मुतालिग भी कोई नया कानून पास होगा इन मारवाडियों की बातचीत उस्ताद मंगू के दिल में नाकाबिल बयान खुशी पैदा कर रही थी वो अपने घोडे को हमेशा गालियां देता था और चाबुक से बहुत बुरी तरह पीटा करता था मगर उस रोज वो बार-बार पीछे मुड़कर मारवाडियों की तरफ देखता और अपनी बढ़ी हुई मूचों के बाल एक उंगली से बड़ी सफाई के साथ उंचे करके घोडे की पीट पर बागें धीली करते हुए बड़े प्यार से कहता मारवाडियों को उनके ठिकाने पहुँचा कर उसने अनारकली में दीनु हलवाई की दुकान पर आजसेर दही की लसी पी कर एक बड़ी ड़कार ली और मूचों को मूँ में दबा कर उनको चूसते हुए ऐसे ही बुलंद आवाज में कहा तेरी ऐसी की तैसिल सफ़ा बीस आद घंटे तक वो चाबुक बगल में दबाए स्टेशन के अड़े की आहिनी चछत के नीचे बेदली की हालत में टहलता रहा उसके दिमाग में बड़े अच्छे अच्छे ख्यालात आ रहे थे नए कानून के निफास के खबर ने उसको एक नई दुनिया में ला खड़ा कर दिया था वो इस नए कानून के मुतालिक जो पहली अप्रेल को हिंदोस्तान में नाफिज होने वाला था अपने दिमाग की तमाम बत्तियां रोशन करके गौरो फिक्र कर रहा था उसके कानों में मारवाडी का ये अंदेशा बार बार गुंज रहा था क्या ब्याज के मुतालिक भी कोई नया कानून पास होगा और उसके तमाम जिसम में मसर्द की एक लहर दोड रही थी वो बेहद मसरूर था खासकर उस वक्त उसके दिल को बहुत थंड़क पहुँची जब वो खयाल करता कि गौरों सफेद चूहों वो उनको इसी नाम से याद करता था कि थूतनिया नए कानून के आते ही बिलों में हमेशा के लिए गायब हो जाएंगी जब नथू गंजा पगड़ी बगल में दबाए अड़े में दाखिल हुआ तो उस्ताद वंगू बढ़कर उस से मिला और उसका हाथ अपने हाथ में लेकर बुलंद आवास से कहने लगा अल्ला हाथ इदर ऐसी खबर सुनाओ के जी खुश हो जाए तिरी इस गंजी खोपड़ी पर बाल उगाएं और ये कहकर मंगू ने बड़े मजे ले लेकर नए कानून के मतालिख अपने दोस्त से बातें शुरू कर दी दोराने गुफटगू उसने कई मरतबा नत्थू गंजे के हाथ पर जोर से अपना हाथ मार कर कहा तू देखता रहे क्या बनता है ये रूस वाला बादशा कुछ ना कुछ जरूर करके रहेगा उस्ताद मंगू मौजूदा सोवियत निजाम के इश्तेराकी सरगर्मियों के मतालिख बहुत कुछ सुन चुका था और उसे महा के नए कानून और दूसरी नई चीज़ें बहुत पसंद थी इसी लिए उसने रूस वाले बादशा को इंडिया एक्ट यानी जदीद आईन के साथ मिला दिया और पहली अपरेल को पुराने निजाम में जो नई तबदीलियां पैदा होने वाली थी वो उन्हें रूस वाले बादशा के असर का नतीज़ा समझता था कुछ अरसे से पेशावर और दीगर शहरों में सुर्ख पोशों की तहरीक चारी थी उस्ताद मंगू ने इस तहरीक को अपने दिमाग में रूस वाले बादशा और फिर नए कानून के साथ खल्ट मल्ट कर दिया था इसके इलावा जब कभी किसी से सुनता कि फलाँ शहर में इतने बम साथ पकड़े गए हैं या फलाँ जगा इतने आदमियों पर बगावत के इल्जाम में मुकदमा चलाया गया है तो इन तमाम वाकियात को नए कानून का पेश खेमा समझता और दिल ही दिल में बहुत खुश होता था एक रोज उसके टांगे में दो बैरिस्टर बैठे नए आईन पर बड़े जोर से तनकीद कर रहे थे और वो खामोशी से उनकी बाते सुन रहा था उन में से एक दूसरे से कह रहा था जदीद आईन का दूसरा हिस्सा फेडरेशन है जो मेरी समझ में अभी तक नहीं आया ऐसी फेडरेशन दुनिया की तारीख में आज तक ना सुनी ना देखी गई है सियासी नजरिये के अतबार से भी ये फेडरेशन बिलकुल गलत है बलके यूँ कहना चाहिए कि ये कोई फेडरेशन है ही नहीं इन बैरिस्टरों के दरमयान जो गुफटगू हुई चुकि उसमें बेशतर अलफाज अंग्रेजी के थे इस से उस्ताद मंगू सिर्फ उपर के जुम्ले ही को किसी गदर समझा और उसने ख्याल किया ये लोग हिंदोस्तान में नए कानून की आमद को बुरा समझते हैं और नहीं चाहते कि उनका वतन आज़ाद हो चुनाचे इस ख्याल के जेर असर उसने कई मरतबा इन दो बैरिस्टरों को हिकारत की निकाहों से देख कर दिल ही दिल में कहा तोडी बच्चे जब कभी वो किसी को दबी जबान में तोडी बच्चा कहता तो दिल में ये महसूस करके बड़ा खुश होता था कि उसने इस नाम को सही जगा इस्तमाल किया है और ये कि वो शरीफ आदमी और तोडी बच्चे में तमीज करने की एहलियत रखता है इस वाकिये के तीसरे रोज गवर्मेंट कॉलिज के तीन तुलबा को अपने तांगे में बठा कर मुजंग जा रहा था कि उसने इन तीन लड़कों को आपस में ये बातें करते सुना नए आईन ने मेरी उमीदें और बढ़ा दी है अगर साहब असम्बली के मेंबर हो गए तो किसी सरकारी दफ्तर में मुलाजमत जरूर मिल जाएगी वैसे भी बहुत सी जगें निकली है शायद इसी गड़बड में हमारे हाथ भी कुछ आ जाए हाँ हाँ क्यों नहीं वो बेकार के ग्रेजवेट जो मारे मारे फिर रहे हैं उन में कुछ तो कमी होगी इस गुफ्तगू ने उस्ताद मंगू के दिल में जदीद आईन की एहमियत और भी बढ़ा दी और वो इसको ऐसी चीज समझने लगा जो बहुत चमकती हो नया कानून और वो दिन में कई बार सोचता यानि कोई नई चीज और हर बार उसकी नजरों के सामने अपने घोड़े का वो नया साज आ जाता जो उसने दो बरस हुए चौधरी खुदा बक्ष से बड़ी अच्छी तरहा ठोग बजा कर खरीदा था उस सास पर जब वो नया था जगा जगा लोहे के निकल चड़ी हुई कीले चमकती थी और जहां जहां पीतल का काम था वो तो सोने की तरहा दमकता था इस लिहास से भी नए कानून का दरखशा और ताबा होना जरूरी था पहली बार अपरेल तक उस्ताद मंगू ने जदीद आईन के खिलाफ और उसके हक में बहुत कुछ सुना मगर उसके मतालिख जो तसवर वो अपने जहन में कायम कर चुका था बदलना सका वो समझता था कि पहली अपरेल को नए कानून के आते ही सब मामला साफ हो जाएगा और उसको यकीन था कि उसकी आमद पर जो चीजे नजर आएंगी उनसे उसकी आँखों को जरूर ठंड़क पहुँचेगी सफ़ा 22 आखिरकार मार्च के 31 दिन खत्म हो गए और अपरेल के शुरू होने में रात की चंद खामोज घंटे बाकी रह गए मौसम खिलाफ मामूल सर्द था और हवा में तासकी थी पहली अपरेल को सुभा सवेरे उस्ताद मंगू उठा और इस्तबल में जाकर तांगे में घोडे को जोता और बाहर निकल गया उसकी तबियत आज गेर मामूली तोर पर मसरूर थी वो नए गानून को देखने वाला था उसने सुभा के सर्द धुंदलके में कई तंग और खुले बाजारों का चक्कर लगाया मगर उसे हर चीज पुरानी नजर आई आस्मान की तरह पुरानी उसकी निगाहे आज खास तोर पर नया रंग देखना चाहती थी मगर सिवाए उस कलगी के जो रंग बिरंग के परों से बनी थी और उसके घोड़े के सर पर जमी हुई थी और सब चीजें पुरानी नजर आती थी ये नई कलगी उसने नए गानून की खुशी में 31 मार्च को चौधरी खुदावख्ष से साड़े चौधा आने में खरीदी थी घोड़े की टापों की आवाज काली सडक और उसके आसपास थोड़ा थोड़ा फासला छोड़कर लगाय हुए बिजली के खंबे, दुकान के बोड़, उसके घोड़े के गले में पड़े हुए घुंगरू की जंचनाहट बाजार में चलते फिरते आदमी, उन में से कौन सी चीज नहीं थी जाहिर है कि कुई भी नहीं, लेकिन उस्ताद मंगू मायूस नहीं था अभी बहुत सवेरा है, दुकाने भी तो सब की सब बंध हैं इस खयाल से उसे तसकीन थी, इसके इलावा वो ये भी सोचता था हाई कोट में नौ बजे के बाद ही काम शुरू होता है, अब उससे पहले नए कानून का क्या नजर आएगा जब उसका तांगा गवर्मेंट कॉलिज के दर्वाजे पर पहुँचा तो कॉलिज के घडियाल ने बड़ी रहुनत से नौ बजाए जो तलबा कॉलिज के बड़े दर्वाजे से बाहर निकल रहे थे, खुश पोश थे मगर उस्ताद मंगू को न जाने, उनके कपड़े मेले मेले से क्यों नजर आए शायद इसकी वज़ा ये थी कि उसकी निगाहें आज किसी खेरा कुन जल्वे का नजारा करने वाली थी तांगे को दाईं तरफ मोड कर वो थोड़ी देर के बाद फिर अनारकली में था बाजार की आधी दुकाने खुल चुकी थी और अब लोगों की आमदो रफ्त भी बढ़ गई थी हलवाई की दुकानों पर काहकों की खुब भीड थी मनिहारी वालों की नुमाईशी चीजें शीशे की अलमारियों में लोगों को दावते नजारा दे रही थी और बिजली के तारों पर कई कबूतर आपस में लड़ जगड रहे थे मगर उस्ताद मंगू के लिए इन तमाम चीजों में कोई दिल्चस्पी ना थी वो नए कानून को देखना चाहता था ठीक उसी तरह जिस तरह वो अपने घोड़े को देख रहा था उस्ताद मंगू तबन बहुत जल्दबाज वाके हुआ था वो हर सबब की अमली तश्कील देखने का नसिर्फ खौहिश मन्थ था बलके मुतजस्स था उसकी बीवी गंगावती उसकी इस किस्म की बेकरारियों को देखकर आमतोर पर कहा करती थी अब एक कुआ खोदा नहीं गया और तुम प्यास से बेहाल हो रहे हो कुछ भी हो मगर उस्ताद मंगू नए कानून के इंतजार में इतना बेकरार नहीं था जितना के उसे अपनी तबियत के लिहास से होना चाहिए था वो आज नए गानून को देखने के लिए घर से निकला था ठीक उसी तरह जैसे गांधी या जवाहरलाल के जलूस का नजारा करने के लिए निकलता था लीडरों की अजमत का अंदाजा उस्ताद मंगू हमेशा उनके जलूस के हंगामों और उनके गले में डाले हुए फूलों के हारों से किया करता था अगर कोई लीडर गेंदे के फूलों से लदा हो तो उस्ताद मंगू के नजदीक वो बड़ा आदमी है और अगर किसी लीडर के जलूस में भीर के बाइस दो तीन फसाद होते होते रह जाएं तो उसकी निगाहों में वो और भी बड़ा था अब नए कानून को वो अपने जहन के इसी तराजू में तोलना चाहता था अनारकली से निकल कर वो माल रोट की चमकीली सतह पर अपने तांगे को आहिस्ता आहिस्ता चला रहा था कि मोटरों की दुकान के पास उसे चाउनी की एक सवारी मिल गई किराया तै करने के बाद उसने अपने घोडे को चाबुक दिखाया और दिल में ये ख्याल किया चलो ये भी अच्छा हुआ शायद च्छाउनी ही से नए कानून का कुछ पता चल जाए च्छाउनी पहुँचकर उस्ताद मंगू ने सवारी को उसकी मनजिले मकसूत पर उतार दिया और जेब से सिगरेट निकाल कर बाई हाथ की आखरी दो उंगलियों में दबा कर सुलगाया और अगली नशिस्त के गदे पर बैठ गया जब उस्ताद मंगू को किसी सवारी की तलाश नहीं होती थी या उसे किसी बीते हुए वाके पर गोर करना होता था तो वो आम तोर पर अगली नशिस्त छोड़कर पिछली नशिस्त पर बड़े इतमिनान से बैठकर अपने घोड़े की बागें दाएं हाथ के गिर्द लपेट लिया करता था ऐसे मौकों पर उसका घोड़ा थोड़ा सा हिनहिनाने के बाद बड़ी धीमी चाल चलना शुरू कर देता था गोया उसे कुछ देर के लिए भाग दोड़ से छुट्टी मिल गई है घोड़े की चाल और उस्ताद मंगू के दिमाग में ख्यालात की आमद बहुत सुस्त थी जिस तरह घोड़ा आहिस्ता कदम उठा रहा था उसी तरह उस्ताद के जहन में नए कानून के मुतालिक नए कियासात दाखिल हो रहे थे जिस तरहा घोड़ा आहिस्ता कदम उठा रहा था उसी तरहा उस्ताद के जहन में नए कानून के मुतालिक नए कियासात दाखिल हो रहे थे वो नए कानून की मौजूदगी में म्यूनिसिपल कमेटी से तांगों के नंबर मिलने के तरीके पर गोर कर रहा था और इस काबल गोर बात को आईन जदीद की रोशनी में देखने की सही कर रहा था वो इस सोच बिचार में गर्क था उसे यूं मालूम हुआ जैसे किसी सवारी ने उसे बुलाया है पीछे पलट कर देखने से उसे सडक के उस तरफ दूर बिजली के खंबे के पास एक गोरा खड़ा नज़र आया जो उसे हाथ से बुला रहा था जैसा कि बयान किया जा चुका है उस्ताद मंगू को गोरों से बेहद नफरत थी जब उसने अपने ताजा गाहक को गोरे की शकल में देखा तो उसके दिल में नफरत के जजबात पैदा हो गए पहले उसके जी में आई के बिलकुल तवज्जो ना दे और उसको छोड़ कर चला जाए मगर बाद में उसको ख्याल आया उनके पैसे छोड़ना भी बेवकूफी है कलगे पर जो मुफ्त में साड़े चौदा आरे खर्श कर दिये हैं इनकी जेभी से वसूल करने चाहिए चलो चलते हैं खाली सड़क पर बड़ी सफाई से तांगा मोड कर उसने घोड़े को चाबुक दिखाया और आँख जपकने में वो बिजली के खंबे के पास था घोड़े की बागें खीच कर उसने तांगा ठहराया और पिछली नशिस्त पर बैठे बैठे गोरे से पूछा सहाब बहादुर कहा जाना मांगता है इस सवाल में बला का तंजिया अंदास था सहाब बहादुर कहते वक्त उसका उपर का मूचों भरा होट नीचे की तरफ खिच गया और पासी गाल के इस तरफ जो मध्धम सी लकीर नाक के नथने से थोड़ी के बालाई हिस्से तक चली आ रही थी एक लर्जिश के साथ गहरी हो गई गोया किसी ने नोकीले चाकू से शीशम की सांबली लकडी में धारी डाल दी उसका चेरा हंस रहा था और अपने अंदर उसने उस गोरे को सीने की आग में जला कर भस्म कर डाला था जब गोरे ने जो बिजली के घंबे की ओट में हवा का रुख बचा कर सिग्रिट सुलगा रहा था मुड कर तांगे के पायदान की तरफ कदम बढ़ाया तो अचानक उस्ताद मंगू और उसके निगाहे चार हुई और ऐसा मालूम हुआ कि एक वक्त आमने सामने की बंदूकों से गोलियां खारज हुई और आपस में टक्रा कर एक आतिशी बगूला बनकर उपर को उड़ गई उस्ताद मंगू जो अपने दाएं हाथ से बाग के बल खोल कर तांगे पर से नीचे उतरने वाला था अपने सामने खड़े गोरे को यू देख रहा था गोया वो उसके वजूद के जर्रे जर्रे को अपने लिगाहों से चबा रहा है और गोरा कुछ इस तरहा अपनी नीली पतलून पर से गैर मराई चीजें जाड रहा था गोया वो उस्ताद मंगू के इस जुमले से अपने वजूद के कुछ हिस्से को महफूज रखने की कोशिश कर रहा है गोरे ने सिगरेट का धुआ निगलते हुए कहा जाना मांगता या फिर गार बार करेगा वही है ये अलफाज उस्ताद मंगू के जहन में पैदा हुए और उसकी चोड़ी चाती के अंदर नाशने लगे वही है उसने ये अलफाज अपने मू के अंदर ही अंदर दोहराए और साथ ही उसे पूरा यकीन हो गया कि वो गोरा जो उसके सामने खड़ा था वही है जिससे पिछले बरस उसकी जड़ब हुई थी और खौमा खौमा के जगड़े में जिसका बाइस गोरे के दिमाग में चड़ही हुई शराब थी उसे तौन और करहन बहुत सी बातें सहना पड़ी थी उस्ताद मंगू ने गोरे का दिमाग दुरूस्त कर दिया होता कोचवानों ही पर गिरता है उस्ताद मंगू ने पिछले बरस की लड़ाई और पहली अप्रेल के नए कानून पर गोर करते हुए गोरे से कहा कहा या ना बांगता है उस्ताद मंगू के लहजे में चाबुक जैसी तेजी थी गोरे ने जवाब दिया उस्ताद मंगू की मूचें थर थर आई ये सुनकर गोरा हैरान हो गया वो चिलाया ये कहते हुए उस्ताद मंगू का दाहिना बालों भरा हाथ भिच कर एक वजनी घूसे की शकले अख्तियार कर गया क्यों जाते हो या बेकार बातें बनाओगे उस्ताद मंगू का लहजा ज्यादा सक्त हो गया गुरा पिछले बरस के वाकए को पेशे नजर रखकर उस्ताद मंगू के सीने की चोड़ाई को नजर अंदास कर चुका था वो खयाल कर रहा था उसकी खोपड़ी फिर खुजला रही है इस होसला अफजा खयाल के जेरे असर वो तांगे की तरफ अकड़ कर बढ़ा और अपनी चड़ी से उस्ताद मंगू को तांगे पर से नीचे उतरने का इशारा किया बैत की ये पॉलिश की हुई पतली चड़ी उस्ताद मंगू की मोटी जान के साथ दो तीन मरतबा चुई उसने खड़े खड़े उपर से पिस्ता कद गोरे को देखा गोया वो अपनी निगाहों के वजन ही से उसे पीस डालना चाहता है फिर उसका घूसा कमान में से तीर की तरहा से उपर को उठा और चश्मे जदन में गोरे की ठुड़ी के नीचे जम गया धक्का देकर उसने गोरे को परे हटाया और नीचे गिरा कर उसे धड़ा-धड़ पीटना शुरू कर दिया शच्दरो मुतहिर गोरे ने इधर उधर सिमट कर उस्ताद मंगू के वजनी घूसों से बचने की कोशिश की और जब देखा कि उसके मुखालिफ पर दीवानगी की सी हालत तारी है और उसकी आँखों में शरारे बरस रहे हैं तो उसने जोर-जोर से चिलाना शुरू किया उस चीखों पुकार ने उस्ताद मंगू की बाहों का काम और भी तेज कर दिया जो गोरे को जी भर के पीट रहा था और साथ-साथ ये कहता जाता था पहली अप्रेल को भी वही अकर्फू पहली अप्रेल को भी वही अकर्फू अब हमारा राज है बच्चे लोग जमा हो गए और पुलीस के दो सिपाहियों ने बड़ी मुश्किल से गोरे को उस्ताद मंगू की गिरफ से चुड़ाया उस्ताद मंगू उन दो सिपाहियों के दर्मियान खड़ा था उसकी चौड़ी छाती फूली हुई सांस की वज़ा से उपर नीचे हो रही थी मूँ से जाग बह रहा था और अपनी मुस्कुराती हुई आँखों से हैरत जदा मजमे की तरफ देखकर वो हापती हुई आवाज में कह रहा था और बेचारा गोरा अपने बिगड़े हुए चेहरे के साथ बेवकूफों की मानिंद कभी उस्ताद मंगू की तरफ देखता था और कभी हुजूम की तरफ उस्ताद मंगू को पुलीस के सिपाही थाने में ले गए रास्ते में और थाने के अंदर कमरे में वो नया कानून नया कानून चिलाता रहा मगर किसी ने एक न सुनी और उसको हवालात में बंद कर दिया गया मश्क समझदारी से भरा हुआ संजीतगी बुर्दुबारी घेरा बाहम गुफटगू आपस में अपने अपने ख्यालात का इजहार करना तनफुर नफरत करना मुकद्दर बेकैफ बेमजा मलाऊन असल लवस मलऊन यानि जिस पर लानत भेजी जाए हतक बेज़ती जदीद आईन नया कानून नया दस्तूर दीवानी मुकद्दमा जमीन या जाएदात का मुकद्दमा पेश खेमा किसी काम के शुरू होने से पहले होने वाली बात या वाकिया तोड़ी बच्चा अंग्रेजी हुकूमत का खुशामदी दरख्षा चमकता हुआ ताबा रोशन चमकदार रहूनत तकब्बर गुरूर खुशपोश खुशलिबास अच्छे कपड़े पहनने वाला मुतजसिस जुस्तुजू करने वाला तलाश करने वाला खेरा कुन जिससे आँखें चका चौंध हो जाएं गैर मराई जिसे देखा ना जा सकी तौनो करहन मजबूरन चारो नाचार चश्मे जदन में पलक छपकते ही शश्दर हैरत जदा हैरान अफसाना नया कानून का मरकजी किरदार मंगू कोच्वान है मंगू कोच्वान के जरीए मंटो ने एक सीधे साधे अनपड तांगे वाले की समझ को खूबी के साथ पेश किया है नमबर दो ये अफसाना उस दोर में लिखा गया जब हिंदोस्तान पर अंग्रेजों की हकूमत थी अंग्रेजों की ये हकूमत मंगू कोच्वान को बहुत खलती थी वो अंग्रेजों से नफरत करता था और अपने मुलक को आजाद देखना चाहता था नमबर तीन इस अफसाने से मालूम होता है कि आजादी से पहले हिंदोस्तानी आवाम में अंग्रेजों के खिलाफ गम औ गुस्सा था अंग्रेजों ने न सिर्फ हकूमत की बलके हिंदोस्तानी आवाम पर बहुत जल्म भीठाए और उन्हें बे इज़द भी किया मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक उस्ताद मंगू कौन था और उसे दुनिया के हालात की खबरें किस तरह मिला करती थी नमबर दो मंगू कोचवान अंग्रेजों से क्यों अफरत करता था नमबर तीन नया कानून के आने की खबर से मंगू कोचवान क्यों खुश था अमली काम नमबर एक मंगू का किरदार अपने अलफाज में बयान कीजिए नमबर दो इन अलफाज के मुताजाद लिखिए जंग जदीद सुस्त सुरूर गुमान नमबर तीन इन मुहावरों को जुम्लों में इस्तमाल कीजिए हवा से बाते करना हून खौलना जान में जानाना नजला गिरना नवाए उर्दू भाग दो पेशकस C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत